हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है CODE4EDUCATION में। ये है React JS series guys, part number three. इसके अंदर हम देखेंगे किस तरीके से आप अपना पहला कोड लिख सकते हैं रिएक्ट की ऐप में और किस तरीके से आप एक फाइल बना सकते हैं अपनी खुद की रिएक्ट के ऐप में। तो ये सारी चीजें हम कवर करेंगे आज प्रैक्टिकली। एंड जैसे कि गाइस मैंने पिछली वीडियो में आपको मैंने सेटअप करना सिखाया था, मैं उम्मीद करता हूं कि आप सबने सेटअप कर लिया होगा। अगर अभी तक आपने नहीं करा तो आपको वो वीडियो देखनी चाहिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिलेगा। एंड जैसे कि गाइस मैंने आपको बताया है कि ये React JS tutorial की सीरीज चल रही है। अगर आपकी कोई भी वीडियो मिस हो जाती है तो प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, वहां जाके आप वीडियो देख सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा हर एक वीडियो में प्रैक्टिकल करके लाइव एग्जाम्पल दे सकूं मैं आपको। एंड सारे सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म के लिंक्स भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेंगे, जाके आप फॉलो कर सकते हैं CODE4EDUCATION को। And free resource, it means कि फ्री जो कोड मिलेगा आपको वो हमारी वेबसाइट प्लस गिटहब पेज से मिलेगा, जो कि मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन दिए हुए, फॉलो कर लें दोनों पे। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं कि किस तरीके से आप अपनी पहली एक फाइल और Hello World प्रिंट करवा सकते हैं, जो कि हम एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के अंदर करते आए हैं अभी तक। तो चलिए चलते हैं सबसे पहले अपनी यहाँ पे फोल्डर पे। सो गाइज यहाँ पे आ गए हम अपने फोल्डर में। जैसे कि आप सबको पता है कि मैंने डाउनलोड्स के अंदर React JS underscore tutorials नाम का एक फोल्डर बनाया था। इसके अंदर चलते हैं। इसके अंदर हमने जो क्रिएट करी थी हमारी ऐप, उस ऐप का नाम था आपका रिएक्ट ट्यूट्स। ओके, ये सारे के सारे फोल्डर स्ट्रक्चर आपको गिटहब पे मिलेंगे गाइज। दैट्स वाई मैं आपसे कह रहा हूँ फॉलो कर लें आप सब। ओके, अब मैंने इसे ओपन करने का तरीका आपको बताया था कि वीएस कोड के अंदर आप इसे ओपन कैसे कर सकते हैं। तो आपको कुछ नहीं करना, यहाँ बार पे आपको क्लिक करना है, सीएमडी टाइप करेंगे, आपका कमांड लाइन ओपन हो जाएगा। यहाँ लिखेंगे कोड स्पेस डॉट। जैसे आप ये लिखेंगे आपकी फाइल यहाँ पे ओपन हो जाएगी वीएस कोड के अंदर। ओके, it means कि पूरा का पूरा फोल्डर कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिलेगा। अभी ये जितनी भी फाइल्स हैं इसके पूरे स्ट्रक्चर को मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। बस मैं अभी यहाँ पे आपको ये बताऊंगा कि किस तरीके से आप एक फाइल क्रिएट कर सकते हैं, उस फाइल को कैसे कॉल करवाना चाहिए, ये सारी चीजें, क्योंकि सारी चीजें स्टेप बाय स्टेप कवर करेंगे, क्योंकि basic beginner to advance cover करना है तो एक एक चीज कवर करनी पड़ेगी हमें प्रॉपरली। ओके, तो यहाँ पे आपको सबसे पहले एसआरसी फोल्डर दिख रहा होगा गाइस। इस एसआरसी फोल्डर में आपके पास इतनी सारी फाइल्स हैं। ओके, तो सबसे पहले आप समझिए कि यहाँ पे दो फाइल बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। पहला आपका app.js जो कि यहाँ पे आपको विजिबल हो रही होगी, ठीक है, ये आपकी फाइल है, ठीक है, जिसके अंदर आपका फंक्शन से रिलेटेड फंक्शन कंपोनेंट है। इससे पहले क्लास कंपोनेंट चलता था, जो कि मैंने आपको इंट्रोडक्शन वाली वीडियो में ऑलरेडी बता दिया है, ठीक है। तो हम फोकस करने वाले हैं सारा कुछ फंक्शन से रिलेटेड और हुक से रिलेटेड, बट मैं अगर टाइम मिलेगा तो मैं आपको क्लास कंपोनेंट का एक एग्जांपल तो जरूर दूंगा आने वाली वीडियोस में।
इसके बाद है आपका index.js। ये फाइल भी क्यों इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि app.js यहीं पे इंपोर्ट करवाते हैं हम। जिस किसी ने भी मेरी एडवांस JS की सीरीज देखी होगी गाइस, तो अब जाके आपको वो सारी चीजें समझ में आएंगी जो कि मैंने आपको मॉड्यूलर पढ़ाया था आपका एडवांस JS के अंदर। तो वहां पे हम इंपोर्ट यूज करते हैं, फंक्शंस बनाते हैं, क्लास कंपोनेंट्स बनाते हैं, वहां पे भी क्लासेस और फंक्शंस के साथ डिफाइन करते हैं और उनको यूज करते हैं। यही चीज मैंने वहां पे सिखाई थी आपको, सेम वो ही चीज यहाँ पे कॉन्सेप्ट है। अब यहाँ पे आपको दिख रहा होगा इंपोर्ट करवा रखा है इन्होंने, और इंपोर्ट करवाने के बाद में ये सारी चीजें मैं बताऊंगा कि ये क्या है, रिएक्ट, रिएक्ट डॉम। और यहाँ पे आप देखेंगे ऐप को इन्होंने यहाँ पे इंपोर्ट करा के आपका कंपोनेंट कॉल करवा लिया। अब यहाँ पे इसको रन करने का तरीका जो मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था, आपको npm start करना है। जैसे ही आप लिखेंगे यहाँ पे npm start, okay, तो ये नहीं चला। देखिए अभी क्यों, क्योंकि हम अभी फोल्डर स्ट्रक्चर के अंदर नहीं है, that's why. देखिए cd then folder का नाम रखा हमने, एंड then इसके बाद में आ गए हम इसके अंदर, देन इसके बाद करना है आपको यहाँ पे npm start। npm start करने के बाद में आपकी ऐप हो जाएगी स्टार्ट। ओके सो गाइज यहाँ पे देखेंगे आप कि यहाँ पे आपका सर्वर स्टार्ट हो चुका है लोकल होस्ट कॉलन 3000 के ऊपर। ओके, एक बार चलते हैं यहाँ पे ब्राउजर पे, एंड ब्राउजर पे आने के बाद देखेंगे आप तो देखिए यहाँ पे आपका लोकल होस्ट स्टार्ट हो चुका है और यहाँ पे आपका रिएक्ट का लोगो प्लस यहाँ पे आपकी फाइल, इन्होंने बता भी रखा है कि किस फाइल को आपको एडिट करना है, एसआरसी के अंदर app.js को करना है, सेव करना है, रिलोड करना है, आपको आपके चेंजेस यहाँ पे दिख जाएंगे। तो यही चीज आज हम करने वाले हैं यहाँ पे सबसे पहले। तो यहाँ पे आपने index.js समझा थोड़ा सा छोटा सा, एंड यहाँ पे app.js है हमारे पास में। ओके, अगर मानिए मैं यहाँ पे, जैसे कि उन्होंने यहाँ पे लिखा है कि एडिट कर सकते हैं आप, तो देखिए मैं रिमूव करता हूं सबसे पहले। ओके, एक चीज और नोटिस करिए आपने यहाँ पे कि यहाँ पे क्लास नेम है। आपने जब कभी भी HTML, CSS, JavaScript, Bootstrap, ये सारी चीजें जो प्लेलिस्ट कोर्सेज पढ़े आपने, वहां पे हम क्लास आईडी ये सब यूज करते हैं। यहाँ आईडी को तो आईडी की तरह यूज करना है, बट क्लास को आपको यहाँ पे क्लास नेम देना होगा, क्योंकि क्लास जो है यहाँ पे रिएक्ट के अंदर वो रिजर्व्ड है, क्योंकि वो क्लास कंपोनेंट की वजह से, ठीक है। तो यहाँ पे आपको हमेशा क्लास नेम देना है, और इसके ऊपर और डिटेल में मैं आपको बताऊंगा कि क्लास क्यों नहीं यूज कर सकते यहाँ पे। अब इसके बाद मानिए मानिए मैंने एक h1 ले लिया, ठीक है। H1 लेने के बाद में Hello world लिख देता हूं मैं, देखिए करता हूं मैं सेव, एंड सेव करने के बाद में जैसे ही हम चलेंगे यहाँ पे, यहाँ पे आने के बाद आप देखेंगे तो देखिए Hello world आपका आ चुका है बिना रिफ्रेश करे, क्योंकि आपका रियल टाइम पे आपके चेंजेस दिखेंगे। That's why आप यहाँ पे जो भी डेवलपमेंट करेंगे ना वो सारी चीजें दिखेंगी वहां पे, ठीक है। अब प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको बताया था कि एक्सटेंशन डाउनलोड कर लेना गाइस, ठीक है। अब मैं आपको दिखाता हूं कि मैंने कौन-कौन से एक्सटेंशन ऑलरेडी इंस्टॉल कर रखे हैं, जैसे कि आपको यहाँ पे सारे दिख भी रहे होंगे। यही सारी लिस्ट मैंने आपको प्रोवाइड करी है उस वाली वीडियो में। रिएक्ट के लिए आप देखेंगे मैंने यहाँ पे E S seven plus React Redux मैंने इंस्टॉल कर रखा है, ठीक है। गिट भी है, मैंने आपसे कहा था अगर आपको गिट के ऊपर वीडियो चाहिए तो आप कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है। मैं गिट के ऊपर भी वीडियो बना दूंगा।
तो ये है आपका Hello World, किस तरीके से Hello World प्रिंट हो सकता है आपका app.js के अंदर। ओके, क्या आप यहाँ पे लिख सकते हैं। अब यहाँ पे आप चाहते हैं कि Hello World तो आपने प्रिंट कर दिया, एडिट कर दिया आपने, जो आपको ऐप मिली बाय डिफॉल्ट की उसके अंदर आपने एडिट कर दिया और आपका Hello World आ भी गया है। बट अगर आप यहाँ पे एक अपनी फाइल बनाना चाहते हैं तो तब क्या, तो यहाँ पे कुछ नहीं करना आपको, यहाँ पे आएंगे, यहाँ पे आने के बाद में आपको मैं मानिए यूजर कर देता हूं, यूजर। तो सबसे पहले जब कभी भी आप एक फाइल बनाएंगे ना तो उसका फर्स्ट वर्ड कैपिटल रखिएगा, ठीक है, and then user dot JS कर दीजिए मानिए, ठीक है, या यूजर्स कर देता हूं मैं, देखिए एस लगा देता हूं, यूजर्स कर देता हूं, एंटर मारता हूं मैं। यहां पे ये फाइल मैंने यहां पे क्रिएट कर दी, देखिए, ठीक है। यहां पे जब मैंने क्रिएट कर दी फाइल तो यहां पे शॉर्टकट्स है, या तो मैं इसको कॉपी करके लेके आ सकता हूं मैं ये पूरे के पूरे फंक्शन कंपोनेंट को जो डिक्लेरेशन हमने कर रखी है, या तो आप एक्सटेंशन जब आप इंस्टॉल कर लेंगे तो आपको आर एफ लिखना है। आर एफ लिखने के बाद आप देखेंगे कितनी सारी लिस्ट आ गई आपके पास में। अगर आर एफ सी कर देंगे आप यहाँ पे और एंटर मारेंगे तो आपके पास देखिए रिएक्ट इंपोर्ट हो जाएगा अपने आप ही और फंक्शन भी एक्सपोर्ट करके आपको कुछ इस तरीके से मिलेगा यहाँ पे, ठीक है। अगर आपको ये नहीं करना तो आर एफ सी ई करेंगे आप एक्सपोर्ट के लिए, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो देखिए आपके पास में कुछ इस तरीके से आ जाएगा, जो कि अभी प्रीवियस में आपको दिखाया था मैंने app.js पे, देखिए ये देखिए, ठीक है। तो ये है हमारा शॉर्टकट। ये मैं इसलिए बताते हुए चल रहा हूं आपको कि आज आप जितने भी आप आने वाली वीडियोस देखेंगे उनमें मैं ये शॉर्टकट्स बहुत ज्यादा यूज करने वाला हूं, ठीक है। तो यहां पे मैंने यूजर बना लिया, ठीक है। अब यूजर बनाने के बाद में एक डिव है मेरे पास में, ठीक है। अब मैं यहां पे क्या करता हूं, हेलो यूजर्स कर देता हूं, देखिए, ठीक है। करता हूं मैं सेव, एंड सेव करने के बाद में इस फाइल को आपको कॉल करवाना होगा। तो यहां पे आपको कुछ नहीं करना, इंपोर्ट कराना होगा, इंपोर्ट, ओके। अपनी फाइल को इंपोर्ट करवाएंगे आप यहां पे, तो मैं यहां लिख लूंगा यूजर्स फ्रॉम, एंड फ्रॉम के बाद में यहां पे ये देखिए, यहां पे मैं कुछ इस तरीके से हमारी फाइल ले लेंगे और आपको डॉट जेएस डिफाइन करने की जरूरत नहीं पड़ेगी यहाँ पे, ठीक है। वो ऑलरेडी डिफाइंड है वेबपैक के अंदर। वेबपैक क्या होता है आने वाली वीडियोस में बताऊंगा मैं। इसके बाद इसको कर लेंगे यहाँ पे कमेंट, ठीक है। कमेंट करने के बाद में इसको कुछ इस तरीके से यहाँ पे देखिए, ठीक है, मैंने यहाँ पे कॉल करवा दिया। It means कि कंपोनेंट मैंने यहाँ पे प्लेस कर दिया अपना। यहाँ करेंगे सेव, एंड सेव करने के बाद चलेंगे यहाँ पे ब्राउजर पे, एंड ब्राउजर पे आने के बाद आप देखेंगे तो देखिए हेलो यूजर्स आ रहा है, क्योंकि जो सीएसएस है इन्होंने, जो सीएसएस लिखी है इन्होंने, वो app.js की लिखी हुई है, बट हमने अभी अपनी फाइल बनाई है, that's why कुछ इस तरीके से आपको विजिबल हो रहा है। चलिए वापस चलते हैं। अगर मैं इसी चीज को app.js को यहाँ पे मैं h1 में कन्वर्ट कर दूं, करूं सेव, एंड सेव करने के बाद यहाँ चलें तो यहाँ चलने के बाद आप देखेंगे हेलो यूजर्स आपको यहाँ पे विजिबल हो भी रहा है। ओके, तो देखा आपने कि किस तरीके से आपको एक अपनी फाइल क्रिएट करनी है, किस तरीके से आपको फाइल क्रिएट करके इंपोर्ट करवाना है index.js पे आपको, तो इंपोर्ट कैसे करवा सकते हैं वो मैंने आपको यहाँ पे बताया। इंपोर्ट करने के बाद में आपका जो भी चेंज होगा वो आपको ब्राउजर पे कैसे दिखेगा एंड app.js के अंदर आप कैसे एडिट कर सकते हैं।
यही सारी चीजें हैं इस वीडियो के अंदर। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको चीजें समझ में आई होंगी। अब आपको ये सोर्स कोड जो भी है वो कैसे मिलेगा, एक बार ब्राउजर पे चलते हैं वापस। तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले CODE4EDUCATION का यहाँ पे खोल रखा है मैंने, ठीक है, YouTube channel. And YouTube channel की प्लेलिस्ट में आप आएंगे तो यहाँ पर रिएक्ट की ये सीरीज चल रही है अभी हमारी, ठीक है। अगर आपने ई एस सिक्स जो हमारा पिछला कोर्स था हमारा, वो अगर आपने नहीं देखा तो आपको देखना चाहिए। एडवांस ई एस सिक्स मैंने ऑलरेडी बना रखी है वीडियो। जावास्क्रिप्ट के इंटरव्यू के क्वेश्चंस यहाँ पे मैं अपलोड कर रहा हूँ, portfolio, JavaScript basic, JavaScript project, okay, Bootstrap 5 and tips and tricks के अंदर आपके ये जितने भी एक्सटेंशंस रिलेटेड वीडियो हैं वो यहाँ पे अवेलेबल है। बूटस्ट्रैप 5 के प्रोजेक्ट और बहुत सारे कोर्सेज आपके पास में यहाँ पे मिलते हैं चैनल पे। एंड उसके बाद आप चैनल को सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ऑल पे क्लिक करें, जिससे कि वीडियो की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकेगा। इस इसके बाद बात करते हैं कि आपको कोड मिलेगा कैसे। तो ये है आपका लिंक गिटहब पेज का। मैंने आप सबको बोला था कि इसको फॉलो कर लें, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा आपको, यहीं पे आपको कोड देखने को मिलेंगे रिएक्ट के जितने भी हैं। इसके बाद मेरी किसी भी वीडियो के जो भी आपका सोर्स कोड है वो आपको हमारी वेबसाइट पे देखने को मिलेंगे, codes for education dot com पे, ठीक है। यहाँ पे मैंने रखे हुए हैं सारे के सारी वेबसाइट के लिंक्स आपको मिलेंगे डिस्क्रिप्शन में। आप लिंक्डइन पे फॉलो कर सकते हैं, ये देखिए लिंक्डइन की प्रोफाइल है मेरी। ये सारी चीजें मैं इसलिए आपको दिखा रहा हूँ, बहुत सारे लोगों को फाइंड आउट करने में प्रॉब्लम हो रही है, दैट्स वाई, ओके. तो ये लिंक्डइन की प्रोफाइल है, लिंक्डइन पे फॉलो कर सकते हैं आप। आपको यहाँ पे इंस्टाग्राम दिख रहा होगा, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, सारे अपडेट्स यहाँ पे देखने को मिलेंगे आपको। फेसबुक का पेज है आपका, फेसबुक पे भी आपको सारे अपडेट्स देखने को मिलेंगे, फेसबुक पे कर सकते हैं। ट्विटर पे करना चाहें तो ट्विटर पे भी कर सकते हैं, क्योंकि ट्विटर की प्रोफाइल पे भी अपडेट्स मिलेंगे देखने को। और टेलीग्राम का ग्रुप है यहाँ पे, जिसके अंदर जो भी आपको डिस्कशन करनी है किसी भी वीडियो या प्रोजेक्ट से रिलेटेड, वो आप यहाँ पे कर सकते हैं, आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। तो ये सारे थे अपडेट्स कि किस तरीके से आपको सोर्स कोड मिलने वाला है पूरी सीरीज का React JS की, ओके। मैं उम्मीद करता हूं कि जो भी चीजें मैंने आज आपको इस वीडियो के अंदर बताई हैं आप इसकी प्रैक्टिस करेंगे। अगर आपका कोई डाउट है तो कमेंट करके अपने डाउट को पूछ सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको क्या पढ़ाने वाला हूं वो भी एक बार देख लेते हैं। सो गाइज, नेक्स्ट वाली वीडियो में हम देखेंगे आपका फाइल एंड फोल्डर स्ट्रक्चर के बारे में, एक एक फाइल को देखेंगे कि एक एक फाइल का क्या मतलब है, क्यों हम यूज कर रहे हैं, उसका क्या क्या डेफिनेशन है, सारी चीजों को theory and practical. Thanks for watching this video. जब तक के लिए till then bye bye guys.